दोस्तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दू कि ये मुवी बच्चों के लिए नहीं है इसलिए 18 साल से कम उम्र के बच्चे इस मुवी को अपनी जिमेदारी से देखें दोस्तो ये एक अजीब सी लड़की की कहानी है जो अपने हाई स्कूल के आखरी दिनों तक वर्जिन थी उसे इस बात पर गर्ब महसूस होने के बज़ाई घुटन महसूस होती थी क्योंकि उसकी दोस्त से लेकर उसकी बड़ी बहन तक सभी अपना काम करवा चुकी थी और उ असलिए वो एक खचाखच मचानी की लिश्ट तेयार करती है तो इस कहानी की शुरुआत होती है एक हाई स्कूल में चल रहे फैरवल सरिमेनी से जहां पर स्कूल की सबसे होनार लड़की मुमफली को स्पीच देने के स्टेज पर बुलाया जाता है इसी बीच एक लड़की ये कहकर उसकी मजाक उड़ा रही थी कि वो तवी भरजीन कली है मुमफली इसका कोई जबाब नहीं देती और अपनी स्पीच को छोटा करके स्टेज से उतर जाती है फैरवल के बाद मुमफली जब अपने माता पिता के साथ थी तब उसकी बड़ी बहन एमबर अपने बॉ कप की तलाश करते हैं इसमें वो 1970 वाली प्यार ढून रही थी खैर इधर उसके पास उसका क्लासमेट अरविंद कोलापूरी आकर उसे जकड़ लेता है और उसकी स्पीच के लिए धेर सारी बधाया देता है दरसल अरविंद कोलापूरी मुमफली से प्यार करता है लेकिन वो भी उसी की तरह ही एक नंबर का गधा था इसलिए वो उसे गिफ्ट के तौर पर एक जुराब देता है यार गल्फ्रेंट को गिफ्ट में कौन मुझा देता है ये तो बावला अलगी निशा करके आया है एमबर यहां पर मुमफली से कहती है वो तुम से प्यार करता है इसलिए शायद तुम्हें जुराब गिफ्ट कर रहा है जिसमें मुमफली कहती है नहीं हम दोनों तो बस अच्छे दोस्त है और कुछ नहीं तब युँआ पर मुमफली की दो दोस्त भी पहुँच जाती है और वो दोनों मुमफली को अपने साथ ले कर जाती है गारी में म किताब खरीदना, होमवार्प करना, अपने प्रोजेक्ट को कम्प्लीट करना वगेरा वगेरा लेकिन वो दोनों से एक पार्टी में लेकर जाती है जहां पर एक लड़का अपने मुह में चोंगा और पाइप डाल कर दारू की पेटी खाली कर रहा था मुमफली ने आज से प पूरी की पूरी बोतल गटक जाती है इसके बाद दो दारू की पूरी टंकी ही पी जाती है लेकिन क्योंकि उसने आज से पहले कभी दारू नहीं प्या था इसलिए उसकी दोस्तों से उठाकर एक कमरे में लेकर जाती है मुमफली जब अकेली वहां पर सो रही थी तब उस रूम में रश्टी भी पहुंच जाता है लाइट बंध होने की वजह से वह मुमफली को अपनी गल्फ्रेंट समझ कर उसके साथ चुमन चपाटी शुरू कर देता है मुमफली ने आज से पहले ऐसा कुछ भी नहीं किया था इसलिए ऐसा करने में उसे बहुत मज़े आ रही उसकी दोस्त को उसकी बातों पर भरोसा नहीं हो रही थी क्योंकि रश्टी उनके स्कूल का सबसे कड़क लॉंडा था और हर कोई लड़की उससे अपनी पिंकी पिटवाना चाहती थी अब इस घटना के बाद से मुमफली के अंदर कामवासना जागने लगती है अगली सु कर उसके पिता का तो खुन खौल जाता है और वो अपनी बीवी को डाटने लगता है तब उसकी बीवी उसे ये कहकर शांत करती है कि वो दोनों जल्दी शादी करने वाले है इसलिए अब उनका एक साथ रहना जायज है खेर उसी दिन बाद में मुमफली लाइफगार्ड की नौकरी करने के लिए वहाँ के एक स्थानिय पूल में जाता है जहाँ पर सबसे पहले उसकी मुलाकात रश्टी से होता है जो भी उसी पूल में काम करता था रश्टी यहाँ पर उससे पिछली रात के लिए माफी मांगता है और कहता है कि अगली बार से वो किस करने से पहल जिसमें मुमफली कहती है मा आपको पता नहीं साले ने आज मुझे सभी के सामने चप्राची की तरह काम करवाया खेर मुमफली रश्टी के उपर एट्रेक्ट हो गई थी और उसके साथ ही अपनी वर्जिनीटी को तोड़ना चाहती थी इसलिए वो अपने मा से पूछती है कि उन्होंने किसुम्र में अपनी वर्जिनीटी को लोज किया था यहाँ पर उसकी मा तो उसे कोई जबाब नहीं दे पाती लेकिन उसके पिता कहते हैं कि यह होनार काम उसके पिता नहीं किया था दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग गलती से भी ये सवाल कोई फाइदा नहीं है देखा ना पिछली बार एंबर को यह सब कुछ बता दिया था तब उसने 15 साल की उमर में ही अपनी वर्जिनीटी को लूज कर लिया था खेर वहीं दूसरी तरफ एंबर मुमफली को अपना इतिहास बताती है कि वह जब 15 साल की थी तब उसने क्या-क कांड किया और कैसे अपनी वर्जिनीटी को लूज किया ये बात सुनकर मुमफली के अंदर भी हवस जागने लगती है और वह अपनी खचा-कच मचाने के फैंटसाइज की एक सूची बना लेती है अगले दिन वह अपनी दोस्तों से मिलकर उन्हें अपना ये योजना बता फेलो जाता है जब एक बच्चा उसे अचानक पूल में गिरा देता है उसका बॉस बिली भी एक नंबर का बदमाश था और मुमफली के उठने पर वो से फिर से पानी में गिरा देता है ये सब कुछ देखकर रश्ट्यू से उठाता है लेकिन उसका भी इरादा उन्ही के जैसा ही था वो सभी मिलकर मुमफली के साथ प्रैंक के उपर प्रैंक करते जा रहे थे इसी बीच बिली मुमफली को पूल में तैर रहे एक इनसान के टट्टी को साफ करने के लिए कहता है मुमफली सोचती है कि ये भी एक मजाक है और वो टट्टी को चॉकलेट समझ कर उस इसलिए वो पूल में डूबने लगता है ये देखकर मुमफली उसे जाकर बचाती है और ब्लैक मिल करने लगती है कि वो ये बात पूल के मैनेजमेंट को बता देगी बिली अपने नौकरी से हाथ धोना नहीं चाता था इसलिए वो मुमफली के साथ एक सौदा करता है कि मुम अगले दिन पूल में उसे पता चलता है कि उसकी दोस्त खुद को चुकर अपने आपको प्लेजर देती है वो भी इस चीज़ को अपने टूडू लिस्ट में शामिल करती है और रात होने पर रश्टी को सोच सोच कर मास्टर बेट करती है इसी बीच उसके कमरे में उसकी ब हैं जहांपर मुमफली अर्विंद कोलापूरी के केले को चील देती है यानि उसे हैंड जॉब देती है अगले दिन मुमफली रश्टी को लुभाने के लिए बिक्नी पहन कर पुल में पहुँच चुकी थी इसी बीच अचानक कब उसकी ब्रा उतर जाती है इसके बारे में मुमफली जब बिली को तैड़ना सिखा रही थी तबी वहां पर मुमफली की बड़ी बहन एमबर भी पहुच जाती है बिली पहली निजर में ही उसकी खुबसूरती को देखकर उसे दाना डालने लगा था लेकिन एमबर कहां उससे पटने वाली थी खेर अगले दिन जब पो तीनों पूल साइड पर बैठकर एडल्ट मेगजिन देख रही थी तबी मुमफली की नजर रश्टी के उपर जाता है जो कि उसे घूर रहा था मुमफली को लग रहा था कि रश्टी साइद उसी के बारे में ही बात कर रहा है इसलिए वो और उसकी दोस्त मिलकर एक प्लाश में पैलेस क्लब में पहुँच जाती है लेकिन कई घंटों तक इंतेजार करने के बाद भी रश्टी वहां पर नहीं आता तब मुमफली उस क्लब से ही कुछ लड़कों को उठाकर पूल में पहुचती है और फिर उनके साथ रंगा-रंग कार्यक्रम शुरू कर दे थी ये सब कुछ पढ़कर अर्विंद कोलापूरी के दिल को बहुत ठेस पहुचता है और उसका बना-बनाया दिल तूट जाता है थोड़ी दिर में मुमफली के आने पर वो मुमफली के उपर बहुत गुसा था इसलिए वो से भला बुरा कहकर वहां से चला जाता है मुमफली उससे प्यार नहीं करती थी बलकि अपनी हवस की लिष्ट को पूरा करनी के लिए उसे इस्तेमाल कर रही थी वो ये बात अपने दोस्त डफी को बताता है जो पहले से ही मुमफली की लेना चाहता था इस मौके का फाइदा उठा कर वो हरामी मुमफली को समझाने क के बहाने उसके करीब आ जाता है और उसकी पैंटी उतारनी की भी कोशिश करता है मुमफली अपने आपको संभाल नहीं पाती और अपने लिष्ट को पूरा करनी के लिए उसके साथ उपर उपर सही रगड़ा रगड़ी शुरू कर देती है अगले दिन डफी ये बात अप अपने टू-डू-डू-लिष्ट में लिखती थी कि उसने किसके साथ क्या क्या किया इसी बीच एक दिन उसकी एक दोस्त उसके इस टू-डू-लिष्ट में डफी का नाम देख लेती है दरसल वो लड़की डफी से प्यार करती थी इसलिए मुमफली के साथ लखी के इस जाती है इधर मुमफली जिस पूल में काम करती थी उस पूल के पास वाले पूल के लोगों ने जान बुझ कर पूल को बहुत गंदा कर दिया था इसलिए मुमफली रष्टी और बिली इसका बदला लेनी के लिए रात में पास वाले पूल में पहुँच जाते हैं और पूल क से निकालने के लिए कहता है वरना वो ये बात पूल मैनेज्मेंट को बता देने की धमकी देता है बिली के पास अब कोई दूसरा रास्ता भी तो नहीं था इसलिए उसे मुमफली को नौकरी से निकालना पड़ता है मुमफली अपनी नौकरी को खो कर बहुत दुखी थी तभ पर वो दोनों एक सुनसान जगे पर गाड़ी के अंदर इंटीमेट होते हैं लेकिन रश्टी वहाँ पर ज्यादा देर तक टिक नहीं पाता इससे मुमफली बहुत निराश होती है क्योंकि उसने इतने दिनों तक जिसके लिए ये सब कुछ किया वो पिचारा उसके लिए किस काम का नहीं था इसी बिच मुमफली की नजर वहाँ पर पास वाली गाड़ी के अंदर जाता है जिसमें उसके माता पिता भी इंटीमेट हो रहे थे वो दोनों ही एक दूसरे को इस हालत में देखकर अपनी अपनी गाड़ी लेकर वहां से निकल लेते हैं घर पहुचकर मु और वॉच्ताउन उनिवर्सिटी में एड्मीजन हो चुका है इसी बिच उसकी मुलाकात उहां पर अर्विंद कोलापूरी से होता है जिससे वह माफी मांग कर उसके साथ सुलह कर लेती है इसके बाद मोवी के आखिर में हमें दिखाया जाता है कि वह अर्विंद कोलापू